Hello students, welcome back to my YouTube channel Geography Guru. आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं class 8 English worksheet number 33 को। इस वर्कशीट में हमारा टॉपिक रहेगा प्रीपोजिशन, यानी इस टॉपिक को हमने पिछली वर्कशीट में भी डिस्कस किया था, इसी टॉपिक को हम कंटिन्यू रखेंगे और प्रीपोजिशन में हम डिस्कस करेंगे प्रीपोजिशन ऑफ टाइम, यानी प्रीपोजिशन ऑफ टाइम में रहता है इन, ऑन और एट। इन, ऑन और एट का यूज कहाँ पर किया जाता है ये हम इस वर्कशीट में समझने की कोशिश करेंगे। Let's begin. As it is visible on your screen, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, this is our worksheet number 33, subject English, date third of Feb 2021। Prepositions हम कंटिन्यू रखेंगे and today we are going to have a look at the prepositions of time, जिसमें इंक्लूड होता है एट, इन और ऑन। तो इनका यूज कहाँ होता है, कहाँ पर इनका हम यूज करते हैं, ये हम समझेंगे सबसे पहले। उसके बाद हमारा टास्क है जिसको हम कंप्लीट करेंगे। एट की बात करें तो इसका यूज होता है टाइम्स ऑफ डे में, जैसे एट फोर ओ क्लॉक, यानी कि फोर ओ क्लॉक, टू ओ क्लॉक, तो उससे पहले हम एट का यूज करेंगे। ऐसे एट टेन थर्टी हम टाइम बताते हैं तो एट टेन थर्टी हम बोलते हैं। ओके, ऑन टेन थर्टी नहीं होता। Okay, so at ten thirty, at eleven thirty, like that. At noon, यानी कि टाइम्स ऑफ द डे है तो नून भी टाइम है, तो यहाँ पे एट नून होगा और एट मिडनाइट होता है। ओके, यानी कि जो टाइम्स ऑफ द डे है उससे पहले एट का यूज किया जाता है। ऐसे ही मील्स का जो टाइम है, खाने का टाइम है, at lunch time, at dinner time है, वहाँ पर भी हम एट का यूज करते हैं। ऐसे ही हॉलीडेज से पहले एट क्रिसमस, एट ईस्टर्न और एट द वीकेंड, यानी कि हॉलीडेज पर्टिकुलर डे नहीं बल्कि हॉलीडेज की बात की जा रही है कि अगर छुट्टियां थोड़ी सी लंबी हो, एक्सटेंडेड वीक हो, वीकेंड्स हैं, तो उसके आगे हम एट का यूज करते हैं। इसी तरीके से एक्सप्रेशन के लिए, जैसे एट प्रेजेंट अभी की बात करें, at the moment, at the moment मतलब उस पल की बात करें, एट नाइट है तो यहाँ पर एट का यूज होगा। ओके, तो ये हो गए एट का यूज कहाँ होता है, टाइम्स ऑफ द डे में, मील टाइम से पहले, हॉलीडेज से पहले और एक्सप्रेशन के लिए हम एट का यूज करते हैं। इनका यूज कहाँ होता है? इनका यूज होता है मंथ से पहले, in April, in March, in Feb, ऐसे ही बोलते हैं ना। उसके बाद सीजन से पहले, जैसे in the summer season, in the spring season, in the winter season, in the rainy season, तो उससे पहले हम इनका यूज करते हैं। ऐसे ईयर्स में इन 1990, इन 2020, ओके। ऐसे हम डिकेड्स में in the eighties, in the nineties, decade मतलब जो टेन ईयर्स का पीरियड होता है, तो उसमें भी हम किसका यूज करते हैं, उससे पहले भी हम इनका यूज करते हैं। ऐसी सेंचुरीज में in the twenty century, in the twenty first century, तो उसमें भी हम इनका यूज करेंगे उससे पहले। लॉन्ग पीरियड्स के लिए, वैसे ये सभी जो हमने यूज किए हैं वो लॉन्ग पीरियड होते हैं। लॉन्ग पीरियड से पहले हमेशा ही इनका यूज होता है। जैसे लॉन्ग पीरियड यहाँ पे है in the ice age, In the present, in the past, in the future, तो ये एक लॉन्ग पीरियड हो गया। मंथ भी लॉन्ग पीरियड होता है, सीजन भी लॉन्ग पीरियड होता है, ईयर भी काफ़ी लॉन्ग पीरियड होता है, ऐसे डिकेड्स भी लॉन्ग पीरियड होता है, सेंचुरी भी लॉन्ग पीरियड होती है। तो ये सभी लॉन्ग पीरियड है, उनसे पहले हम हमेशा इनका यूज करते हैं। ऐसे ही पार्ट्स ऑफ द डे के लिए, यानी कि डे का पार्ट है, in the morning, in the afternoon, in the evening, लेकिन नाइट से पहले एट आएगा, ये हमें ध्यान रखना है। कई बार रिपीट होता है, हम सोचते हैं कि in the morning, in the evening है, इन द आफ्टरनून है, तो इसका मतलब नाइट से पहले भी इन द नाइट होना चाहिए, लेकिन ये एट द नाइट होता है। ओके, और नून से पहले भी एट का यूज किया जाता है। अब हम ऑन की बात करेंगे, यानी कि ये हमारा थर्ड रहेगा जो प्रीपोजिशन ऑफ टाइम है, उसमें ऑन का हम यूज करते हैं डेज से पहले, on Tuesday, on Saturday, on Friday, या फिर स्पेसिफिक डे है जैसे on my birthday, on Christmas day, on Halloween day. Okay, तो अब क्रिसमस अगर हम बात करें, क्रिसमस हॉलीडेज, एट क्रिसमस, तो वो हॉलीडेज एक लंबा पीरियड है, तब हमने एट यूज़ किया। लेकिन हम उसी डे की बात करें तो उस दिन हम ऑन का यूज़ करेंगे उससे पहले। ऐसे ही डेट से पहले ऑन होता है, on fifteenth of June, on twentieth of May, on fifth of Feb, on our anniversary, तो डेट्स है उससे पहले हम ऑन का यूज़ करते हैं। ऐसे ही part of the specific day, यानी कि स्पेसिफिक डे है, किसी डे है और उसका पार्ट की बात करें तो तब हम ऑन यूज करेंगे। जैसे इन द मॉर्निंग होता है, लेकिन मंडे मॉर्निंग की बात करें तो हम ऑन मंडे मॉर्निंग कहेंगे, क्योंकि उस डे का ये पार्ट है, स्पेसिफिक डे है, वो पहले दिया गया है। On Friday evening, on Saturday night, on Sunday afternoon, तो यहाँ पर हम मॉर्निंग, इवनिंग, नाइट या आफ्टरनून नहीं देखेंगे हमें, क्योंकि ये डे का स्पेसिफिक पार्ट है तो हम ऑन का यूज करेंगे। ऐसे यहाँ पर दो स्पेशल वर्ड भी दिए गए कि लास्ट और नेक्स्ट है, उससे पहले हम किसका यूज करेंगे। जैसे यहाँ पे दिया गया call me at the next weekend, तो यहाँ पर ये रॉन्ग है, कॉल मी नेक्स्ट वीकेंड होगा, यानी कि कुछ भी हम यूज नहीं करेंगे। ऐसे ही सेम रहेगा कि I met her on the last Friday, ऐसा नहीं होगा। जहाँ पे नेक्स्ट दिया गया, चाहे उसके बाद वीकेंड है या फिर फ्राइडे कुछ भी है, डजेंट मैटर, हमें लास्ट और नेक्स्ट से पहले कोई भी प्रीपोजिशन है वो यूज नहीं करनी है। I met her last Friday, that is enough. Okay, तो ये हमने समझा कि एट, इन और ऑन का यूज कैसे होता है। अब हम एक्सरसाइज जो दी गई है, टास्क दिया गया है, उसको हम कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पे फर्स्ट जो सेंटेंस दिया गया है वो दिया गया है कि is your neighbourhood quiet at night. तो नाइट से पहले क्या यूज करेंगे, एट का यूज करते हैं ना, तो यहाँ पे फर्स्ट में हमारा रहेगा एट। सेकंड है you can plant these flowers, you can plant these flowers in autumn. In autumn season एक लॉन्ग पीरियड है, तो उससे पहले हम इनका यूज करते हैं। You can plant these flowers in autumn, यानी कि इन पौधों को आप ऑटम में लगा सकते हो, ऑटम जो मौसम है उसमें इनको लगाया जा सकता है। थर्ड है We don't know what will happen in the future. In the future, in the present, in the past, ये एक लॉन्ग पीरियड है तो इसमें हम इनका यूज करेंगे। You can visit us on Friday, तो डे है, डे से पहले हमेशा ऑन आता है, ऑन फ्राइडे इवनिंग। उसके बाद है the match is at one o'clock, तो टाइम से पहले हम एट का यूज करते हैं। I am very busy at the moment, अगर हम एक्सप्रेशन की बात करते हैं एट प्रेजेंट, एट मोमेंट, तो यहाँ पे उससे पहले भी एट का यूज किया जाएगा। उसके बाद सेवन सेंटेंस को देखते हैं। सेवन्थ जो सेंटेंस दिया गया, ही वॉज बॉर्न, यहाँ पे दिया गया seven sentence, he was born in the nineteen century. Nineteen century एक लॉन्ग पीरियड हो गया तो उससे पहले इनका यूज होता है। They always get together at the weekend, weekend से पहले एट का यूज होता है। I had fun with my friends on my birthday, specific day है तो उससे पहले ऑन आएगा, on Christmas day, on my birthday. Okay, tenth है I have to meet someone at lunch time, जो मील टाइम है उससे पहले हम एट का यूज करते हैं। तो ये थी हमारी काफ़ी आसान लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्कशीट, क्योंकि ये क्वेश्चंस आपके एनुअल एग्जाम में रहने वाले हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और सब कुछ अच्छे से समझ में आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी, ठीक से समझ में आया, तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you, bye bye, have a nice day.